हेलो एब्रिवन तो मैं हूद व्यकसर फ्रॉम डीके आर टो सिक्स वाइब तो आप सभी का हमारे डीके आर टो सिक्स वाइब चैनल पर स्वागत है तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ होटी दी पाउली के लिए रंगोली अगर आपका मन हो तो आप इसे बना सकते हैं बड़ी मैंने यहाँ पर तीन सरकल बनाए हैं जिन्हीं मैं एक ठीरी टाइप सा लुग दूँगी मतलब ऐसा बोल सकते हैं जिश्ट लाइक बबल बबल में जो लुक आता है वैसा ही मैं एक यहाँ पर सबको लुक देने की कोसिस करूँगी और यहाँ पर मैंने ठीरी सरकल्स से दबा हुआ है मरलब दिखने पर एक बहुत ही अच्छा लुका है ऐसा रंगोली मैंने अपने इस रंगोली को मैंने अपने थौट से पहले सोचा कि क्या कुछ नया किया जाए और मैंने इस रंगोली को पिर क्रियेट किया तो आप भी इस न्यू टाइप की रंगोली को और देखे कि कैसा लगता है आपको तो इस तरीके से मैंने सभी डिबो में कलर भर लिया है और अब यहां पर बारी है फिनिशिंग देने की सरकल्स में मैंने थोड़ा सा लाइन दिया और थोड़ा सा बिंदू डाल दिया यहां पर तो इसी तरीके से तीनों में कर दिया फिर उपर का जो शर्कल है उसमें भी मैंने पूरा कलर फिल कर दिया और मैंने जश्ट आमने सामने का जो शर्कल है उसका जो कलर है उसे मैंने फिर बदल किया है यहाँ पर हमारा जो कमल पूल है उसे भी मैं पूरा पहले पिंक कलर फिल कर दोंगी और यहाँ पर मैंने डार्क पिंक लिया हुआ है और लाइट पिंक से हम हाइलाइट करेंगे और फोड़ा और डार्क पिंक से हम यहाँ पर जो बेस देने है नीचे के सैडिंग्स देने है वो सारे चीज मैं डार्क पिंक कलर से यहाँ पर कर रही हूँ और जब मैं highlight करने के लिए light pink color जब डालूंगे तब वो बहुत अच्छे से खिल के आएगा और ये देखिए ये बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने पे और यहाँ पर मैंने बना दिया उसका डंडी और इस सरकल में भी मैं सेम डिजाइन रखूंगी और मैं मोटा मोटा बॉर्डर कर रही हूं ताकि वो दिने में जो लूप होना वो अच्छे से निखर के आए बस ऐसा लूप मुझे चाहिए और यहाँ पर फिर मैंने जो ग्रीन पर जो मेरा ग्रीन कलर का डबा है मैंने उसम हाई साथ में थोड़ा सा डिजाइन लिखा देंगे एक्दम सिंपल सिंपल सा है जो यहाँ पर मैंने लीग दिया है है एपी छोटी दिवाली तो आप इसी तरीके से लीँग सकते हैं और इसी तरीके से बना सकते बहुत सिंपल रख दिये हैं यह देखिए और हमारी जो रं तरफ इतना है मिलते हैं हम अगले वीडियो में